बिग बॉस 15 शुरुआत से ही दमाल मचा रहा है शो के पहले दो हफ़ते में ही कंटेस्टेंट्स के बीच जुबानी जंग से लेकर हाथा पाई तक देखने को मिल रही है अब नई रिपोर्ट्स की माने तो शो में एंटर्टेंट्मेंट का डोज डबल हो सकता है शो के मेकर्ज राकेश बापट और अनुशा दांडेकर को वाइल कार्ट कंटेस्टेंट्स के रूप में शो का हिस्सा बनाने पर विचार कर रहे हैं हाली में अफसाना खान और शमीता शेटी के बीच लड़ाई हुई जिसमें अफसाना ने उनको बहुत कुछ सुनाया इस बात पर सलमान खान ने अफसाना की जंपर क्लास लगाई लेकिन अब ऐसा लग रहा है कि शमीता के साथ बिग बॉस ओटी टीम में साथ रह चुके उनके दोस्त राकेश को उनकी चिंता सताने लगी है वहीं दूसरी तरफ बिग बॉस की टीम की तरफ से करन कुंदरा की एक्स गर्फरेंड अनुशा डांडेकर को भी शो में बतौर वाइल्ड काड एंट्री के लिए अप्रोच किया जा रहा है अनुशा को मेकर्स ने शो का हिस्सा बनने के लिए अच्छी खासी रकम की पेशकर्श की है करन अनुशा लगवग 6 साल तक रिलेशन्शिप में रह चुके हैं लेकिन बाद में अनुशा ने करन पर धोखा देने का रोप लगाया था जिसके बाद दोनों अलग हो गए जाहिर सी बात है कि ऐसे में अनुशा की एंट्री शो को और मज़ेतार बना देगी दोनों के बीच नोग जोग भी देखने को मिल सकती है वहीं कई ऐसे राज से भी परदा हट सकता है जो अब तक दोनों के सीने में दवे हुए थे